हाव रुफिक्स पेटीम वीडियो क्यो आईसी एरोर सम्टिंग वेंट रॉंग प्राउब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगरे अब सभी का तिकिराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आपको भी पता होगा कि पेटीम के अंदर पर फिलाल वीडियो क्यो आईसी चल ठीक है तो पेटीम पर वीडियो क्यो आईसी इसलिए करते क्योंकि आप ऑनलाइन ही सारे क्यों को यहाँ पर फिल कर सके या फिर क्यों को एप्लाई कर सके ऑनलाइन से उसलिए तो केसे solve होगा problem, क्या solution करना है, यह मैं आपको इस वीडियो पर बताऊंगा, वीडियो शुरू से लेके आन तक देखे, वीडियो शुरू करने से पहले make sure चैनल को subscribe करते हुए bell icon को click करे, और अगर आप online पेसा कमाना चाहते हैं, तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा, किस सबसे पहले आपको अपने app में solution करना है, उसके बाद आपको network में fix करना होगा, ठीक है, एन एन आपका problem solve हो जाएगा, तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पर app का solution करना है, उसके लिए आपको जाना है play store में, play store में जाने के बाद दोस्तों एक बार आप app को update कीजिए, ठीक ह तो यहाँ पर मैं आपको यह भी show करके बता हूँगा कि video kyc है कहाँ पर कैसे काम करते है, पेटिंग बेंग ओपेन कर लिया, ठीक है, चेक आउट करते है, kyc pending, kyc में गया, और यहाँ पर अपग्रेट यूर एकाउंट नाउ, एन यह है video kyc है, ठीक है, verify your identity by verifying your address and initiating a video chat, त क्या कर सकते है, kyc apply कर सकते है, या फिर आप क्या कर सकते है, discover nearby kyc store, ठीक है, आप यह भी कर सकते है, मान लेजें दोस्तों, आपके आसपास में आपको check करना है, kyc store कहाँ पर है, कहाँ पर जाके, आप kyc कर सकते है, पे एटिम का, उसके लिए आपको मिलेगा, kyc visit, ठीक है, visit a nearby kyc store, तो उसमें click कीजे, और आपको nearby kyc point मिल जाएगा, location को on कीजेगा, तो थोड़ा सा wait करने के बाद आपको nearby location मिल जाएगा, या पर आया हुआ, kyox boot, आप वहाँ पर जाके इस तरह के से कर सकते है, आपको address पुरा मिल जाएगा, direction मिल जाएगा, call number मिल जाएगा, ठीक ह यहाँ पर add करने का जो रहते है, offline वह आप follow कर सकते हैं, ठीक है, अगर वीडियो kyc काम नहीं कर रहे हैं, तो आप यह चीज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, अगर वीडियो kyc काम नहीं कर रहे हैं, तो फिर क्या करना है, पहला solution मिल आपको बता दिया app update कीज़े, अगर उससे काम नहीं बन रहा है, तो जाए है setting, ठीक है, scroll down कीज़े, app and notification पर जाए, app and notification, manage app, install app, app management करके option मिलेगा, उसमें जाके ptm को open कीज़े, storage and cache पर click कीज़े, clear storage, ok कर दिज़ेगा, उसके बाद bake कीज़े, bake करने के बाद, permission पर जाए, सारे permission allow कीज़े, especially आप का camera, उसके बाद हो गया, microphone, ठीक है, यह सब काफी जादा important है, उसके बाद आप mobile data and wifi access वगरा चेक करके, bake कर लिजेगा, mobile को restart कीज़ेगा, end and, आप video के वाजिसी कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप याज़े पर problem solve कर सकते हैं, अभी दोस्तों बाद आते हैं, netrock solution, अगर netrock प पर जाए, sim open कीजिए, and then, apn setting पर जाए, access point name, उसके बाद three dots, and then reset to default कर दीजे, और यह करने के बाद आपको पुरा back कर लेना है, और netrock setting को reset करना है, उसके लिए system, reset option, reset wifi, mobile and bluetooth, sim select कीजिए, और उसके बाद reset पर क्लिक करके, mobile pattern add करके, reset कर देज़ेगा, अपना netrock setting को, netrock setting reset करने के बाद, mobile को restart कीजिए, and then check करके देखिए, आपका problem solve हो चुका होगा, ठीके, तो इस तरीके से, आप यहाँ पर, ATM का video kyc problem fix कर सकते हैं, उमीद करते हैं, आपको यह video पसंने होगा, thanks for watching,